मध्यप्रदेश में भी सर्थी का सितम बढ़ने लगा है पहाडों से आई सीधी बरफीली हवा के कारण मध्यप्रदेश में ठंड अच्वानक से बढ़ गई भुपाल समेत कई शहर में शीद लहर की चपेट में शहर आगया है मौसम वभाग के अनुसा नए साल की शुरुआत में उत्तर के पहाडी राज्यों से लेकर पुर्वी और उत्तरमत्य प्रदेश के अधिकांश एलाकों में घना कोहरा रह सकता है वहीं अभी ग्वालियर और अंदौर में गोहरा च्वाने लगा है जबलपुर में भी कोहरा देखा जाने लगा है भुपाल में सुभा के समय हलका कोहरा है इसके साथ ही आने वाले समय में गोलियर चंबल में कोहरा और बढ़ सकता है आपको बता दे कि उत्तरी हवाओ के कारण प्रदेश के कई जिलों में रात का पारा 10 डिग्री सेल्सियस के नीच्वे आ गया दतिया सबसे ठंडा रहा यहां न्यूंतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस के नीच्वे आ गया इसके अलावा धार, गोना, गोलियर, पंचमडी, राजगर, रतलाम, खजुराहो, आदी शेहरों में भी जो है न्यूंतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस के नीच्वे देखा गया मौसम विभाग के अनुसार 27 से 30 डिसंबर के बीच दिन और रात के तापमान में मामूली बड़त होगी अभी पश्यम उत्तर हवाय पहाडों से बरफीली हवाय लिकर आ रही है जो 27 से बदल जोएंगे इसके चुलते दिन और रात दोनों के तापमान में कुछ बड़तरी होने की संभावना है